हाँ तो वीडियो कट करने के लिए <clears throat> हम दोबारा यही क्रॉप के लिंक पे जाएंगे और कोई भी वीडियो जो आप क्रॉप करना चाहते हैं, जिसका लास्ट या शुरू वाला कुछ पार्ट काटना चाहते हैं, उसको सिलेक्ट कर लेंगे, ओपन करेंगे। ये वीडियो इस सॉफ्टवेयर के अंदर सेलेक्ट होके आ चुकी है। तो अब हम ये क्लिप वाले पार्ट पे क्लिक करेंगे। <clears throat> यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लेना है कि ये स्टार्ट है कि ये वीडियो कहाँ से लेके कहाँ तक हमने क्रॉप करनी है, क्लिप लेना है इस वीडियो का। <clears throat> ये एक मिनट और छत्तीस सेकंड की वीडियो है। हम ये चाहते हैं कि इसके अगले छः सेकंड की वीडियो हमारे पास ना हो और एक मिनट और तीस सेकंड की वीडियो रह जाए। तो हम यहाँ ये स्टार्ट से लेंगे और ये सिलेक्ट कर लेंगे कि एंड हमने इस वीडियो का कहाँ तक लेना है। यहाँ पे हम इसको आप आगे ड्रैग करके भी ले जा सकते हैं, जैसे ये एक मिनट और तीस सेकंड, एक मिनट और तीस सेकंड की हमने वीडियो रहने देनी है, बाकी हमने इसका पार्ट ख़त्म कर देना है। तो यहाँ पे आप एक मिनट और तीस सेकंड तक इसे सेलेक्ट कर लेंगे और ओके करेंगे, दोबारा ओके पे प्रेस करेंगे तो हमारी वीडियो यहाँ आ चुकी है। इसको आप स्टार्ट करेंगे तो अब ये जो क्रॉप्ड वीडियो हमारे पास आएगी वो एक मिनट और तीस सेकंड की होगी। अगले छः सेकंड की वीडियो यहाँ से ख़त्म हो जाएगी, डिलीट हो जाएगी। इस तरह आप अगर शुरू में, वीडियो के शुरू में कोई ऐसा इशू है जिसकी वजह से आप शुरू वाला पार्ट नहीं लेना चाहते तो <clears throat> इसी सेम तरीके से ही आप यहाँ पे अभी हमने सीखा है जैसे कि कोई भी वीडियो लेंगे और उसको क्लिप में यहाँ पे ये जो स्टार्ट टाइम है ये स्टार्ट टाइम सेलेक्ट करेंगे कि आप स्टार्ट की कितने टाइम की वीडियो डिलीट करना चाहते हैं, तो वो यहाँ पे टाइम सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप एक मिनट की वीडियो एक सेकंड की वीडियो डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक सेकंड पे ले आएंगे और एंड जो है उसको आप ले जाएंगे यहाँ तक। तो अब जो आप लोगों के पास क्रॉप्ड वीडियो आएगी वो क्लिप आएगा, वो उसमें से शुरू पहला एक सेकंड नहीं होगा, जितने भी सेकंड आप डिलीट करना चाहते हैं इसमें आप देख लें, यहाँ से भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप शुरू के छः सेकंड डिलीट करना चाहते हैं, शुरू के छः सेकंड ख़त्म हो जाएगा और छः सेकंड के बाद आगे से वीडियो चल पड़ेगी। तो इस तरह से भी आप शुरू के वीडियोस का कुछ पार्ट डिलीट कर सकते हैं और हमने पहले सीख लिया है कि हम वीडियो का आखिरी पार्ट कैसे डिलीट डिलीट कर सकते हैं। आगे प्रोसेस वही है, सिलेक्ट करेंगे, सॉफ्टवेयर में ले जाएंगे और स्टार्ट करेंगे। तो अब हमारी जो हमने पहले वीडियो का लास्ट पार्ट डिलीट किया है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम देखते हैं आउटपुट फोल्डर के अंदर कि क्या आउटपुट रिज़ल्ट आया है। तो यहाँ पे ये है हमारी वीडियो। ये देखें, पहले एक मिनट और छत्तीस सेकंड की थी और अब ये शो हो रही है एक मिनट और तीस सेकंड की। तो इसके आगे वाला छः सेकंड का पार्ट ख़त्म हो चुका है। तो इस तरह से हम अपने वीडियो का अननेसेसरी पार्ट भी डिलीट कर सकते हैं। किसी भी वीडियो के अंदर क्लिप ले सकते हैं। आप अगर दरमियान का क्लिप लेना चाहते हैं तो शुरू का और एंड का टाइम दें, तो दरमियान का जितना आप क्लिप लेना चाहते हैं सिलेक्ट करें और दरमियान का क्लिप ले लें। <clears throat> तो अब तक के लिए इतना ही।